लेना है कागज़ और वन टू थ्री ऐसे करेंगे और पैसा बन जाएगा।
जी जी। ये पहले आप देखिए, वीडियो पूरा देखिए।
चेक कीजिए चेक कीजिए, असली गांधी जी हैं, देखिए।
देखिए ये कागज़ सर दिखाए पहले, देखिए आप
बाबा तबा के चक्कर में मत रहिए। बाबा क्या करते हैं, बस आप धर्म की आड़ में धंधा चला रहे हैं, मैं खुलेआम बोल रहा हूँ, धर्म की आड़ में धंधा चला रहे हैं और जितने ही बाबा हैं सब जेल गए हैं, जितने ही बाबा अभी दिख रहे हैं सब जेल जाएंगे, ठीक है ना।
जल जाएंगे।
बिल्कुल, आज नहीं कल तो गलत का परिणाम गलत होता है।
अभी जो हमारे साथ सर को देख रहे हैं, ये सर बहुत बड़ा जादूगर है और एक से एक जादूगर करके दिखाएंगे। आप सभी को बता दें कि कागज़ को पैसा बना देंगे, आईफोन को भी हैंग कर देंगे। तो सर से आज हम जादूगर आप सभी को दिखाएंगे और प्लीज़ हमारे वीडियो में आप सब बने रहें। तो सबसे पहले स्वागत है सर मेरे वीडियो में।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया और हमारे जितने भी दर्शक हैं सबको मेरा प्रणाम।
सुनने में आता है कि सर आप एक से बढ़कर एक जादूगर दिखाते हैं, कागज़ का भी पैसा बना देते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, हर वो चीज़ जो आप कल्पना कर सकते हैं, जो सोच सकते हैं, वो जादू की दुनिया में पॉसिबल है।
अच्छा अच्छा, तो आज का वीडियो बहुत ज़्यादा लाजवाब होने वाला है।
जी बिल्कुल बिल्कुल होने वाला है, बहुत मज़ा आएगा आपको, तो बने रहेंगे वीडियो के अंत तक।
चलिए सर दिखाते हैं अपना जादूगर करके। तो चलिए सर थोड़ा दिखा दीजिए।
एक सिंपल सा मैं आपको चीज़ दिखा रहा हूँ। मेरे पास एक पेंसिल है, इसको आप चेक कीजिए, चेक कीजिए, नॉर्मल है।
अच्छा अच्छा, हाँ ये तो पेंसिल है सर।
हाँ,
ये देखिए पेंसिल है सर का।
और ये कार्ड देखिए नॉर्मल है, सब चेक करके दिखाइए, कोई डाउट ना रहे कि जादूगर के पास कुछ मतलब गड़बड़ है भाई।
जी जी, हाँ हाँ, देखिए एकदम ये नॉर्मल कार्ड है, आप देख सकते हैं दोनों तरफ से एकदम पूरा सादा प्लेन है, कुछ भी इसमें लिखा हुआ नहीं है।
चलिए कोई दो नंबर सोचिएगा आप मन में, सोच लिया आपने?
जी सर, जी सर, जी सर, सोच लिए।
पेंसिल पकड़िएगा। आपने किसी को बताया है पहले?
नहीं बताए।
मुझे बताया है कौन सा नंबर आप सोचने वाले हैं?
हाँ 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 हाँ
हाँ कह रहे हैं, पहले मुझे बताया आपने?
जी तीन नंबर।
<laughs> अच्छा, तीन नंबर सोचे हैं, और कोई नंबर?
हाँ तीन नंबर सोचे अभी तो।
बस तीन ही नंबर, एक नंबर सोचे हैं।
हाँ हाँ तीन है, तीन है।
हाँ, और देखिए हमने पहले से लिख के रखा है यहाँ पे, दिखाइए।
देखिए हम अपना मन में तीन नंबर सोचे थे और सर देखिए तीन नंबर लिख कर दिखा दिए। अब देखिए पूरा देख सकते हैं कि तीन नंबर सर लिख के दिखा दिए। सर ये कैसे हो सकता है?
बिल्कुल, ये इन्होंने मुझसे पहले शेयर नहीं किया है। आपने बताया मुझे कहीं?
नहीं नहीं
बिल्कुल नहीं, ठीक ना। इनको एक या दो नंबर सोचने के लिए बोला गया, इन्होंने तीन नंबर सोचा था और हमने पर्ची पे पहले से लिख दिया है। बिल्कुल,
सर आपको कैसे पता हो गया कि ये तीन नंबर मन में सोच रहे हैं?
यही तो जादू है, यही तो चमत्कार है, ठीक ना।
अच्छा अच्छा
और चमत्कार को यहाँ पे लोग नमस्कार करते हैं। बिल्कुल
सर, एक से बढ़ के एक जादूगर मतलब दिखाते हैं आप।
जी, मेरे पास कुछ और चीज़ें हैं आपको दिखाने के लिए। मेरे पास कुछ कागज़ है, आप चेक कीजिए ना, दिखाइए हमारे दस।
हाँ ये तो कागज़ है, देखिए ये कागज़ आप देख सकते हैं पूरा का पूरा ये कागज़ है, इसमें कुछ भी नहीं है अभी। तो क्या इसको क्या करके दिखाएंगे सर?
हम्म। लोगों को क्या पसंद है बताइए ना, सबको क्या पसंद है, पूरी दुनिया को क्या पसंद है?
पैसा।
वाह, एकदम कमाल का बात बोले हैं, सबको पैसा पसंद है।
जी जी,
आपको क्या पसंद है? आपको ही पैसा पसंद है?
पैसा ही पसंद है क्योंकि पैसे के पीछे हम भी भागते हैं और सारी दुनिया पर पैसा के पीछे भागती है सर।
पैसा ही पसंद है। <laughs> तो चलिए अब भागना नहीं पड़ेगा, अब मैं आपको जादू दिखा रहा हूँ और सिखा भी रहा हूँ। पेपर लेना है कागज़ और वन टू थ्री ऐसे करेंगे और पैसा बन जाएगा।
जी जी, ये पहले आप देखिए, वीडियो पूरा देखिए, देखिए ये कागज सर दिखाए पहले, देखिए असली गांधी जी, देखिए देखिए पहले आप सबसे पहले आप देख सकते हैं,
चेक कीजिए चेक कीजिए, असली गांधी जी हैं, देखिए। लाइट में देखिए, असली है।
देखिए देखिए एकदम सौ टकिया, तीन गो सौ टकिया इधर है, मतलब पूरा एक हजार बहुत सारा कागज का।
बहुत सारा है।
आप जादू देख सकते हैं सर में कितना टैलेंट है,
बिल्कुल, अब पैसों के पीछे भागना नहीं पड़ेगा, आप घर बैठे पैसे बना सकते हैं ऐसे।
बना सकते कैसे सर, कैसे बना सकते हैं सर?
नहीं, ये सिर्फ आर्ट है, मैं ऐसे ही मजाक कर रहा था, ये सिर्फ आर्ट है, रियल में आप पैसे नहीं बना सकते, ठीक है।
फिर भी सर आप पैसा बना दिए।
जी जी, ये जादू कला है, चौंसठ कलाओं में सर्वोपरि कला है।
अच्छा अच्छा
जी, जितने भी आर्ट है। और पूछिए।
सर, ये हम सबसे मतलब कंफ्यूज हो चुके हैं, मतलब कंफ्यूज हो चुके हैं कि आप कागज का पैसा बना दिए और रियल एकदम देखिए, रियल एकदम पैसा बना दिए।
बिल्कुल बिल्कुल, अब
दिखाइए थोड़ा सा, अब देख सकते हैं कि सर सबसे पहले एकदम रियल पैसा बना दिए हैं।
सब रियल है।
सर आप कैसे ये मतलब कर देते हैं सर? सबसे मेरा पहला पॉइंट है।
मैजिक जो है ना, मैजिक में बहुत सारी चीज़ों का मिश्रण है।
जी
लोग कहते हैं मैजिक साइंस है, साइंस का भी यूज़ है, साइकोलॉजी साइकोलॉजी भी है, प्रेजेंटेशन है, आपका ड्रेसिंग सेंस है, आपका बोलने का स्टाइल है।
अच्छा अच्छा अच्छा
मतलब मान के चलिए कि दस चीज़ें मिला करके मैजिक को, जादू को जादू बनाती है।
अच्छा अच्छा।
जी।
और सर एक और है धीरेन्द्र शास्त्री, वो भी करते हैं सर कमाल का, आप भी
देखिए, उससे मैं बोलूँगा तो विवादित है, हो जाएगा। मतलब जो अंधभक्त है ना, कमेंट बॉक्स में पता चलता है कि लोग गालियाँ वाले देने। क्या होता है ना कि कोई मन की बात जानता है, जैसे हमने लिख दिया, मैं नाम नंबर प्रश्न सब लिख देता हूँ पर्ची पे, ठीक है। तो मैं लोगों को कहता हूँ कि पर्ची पे कोई व्यक्ति लिख दिया तो उससे क्या होगा? आप अपने मन की बात जानते हैं, आपके मन की बात कोई दूसरा व्यक्ति जान गया तो कुछ नहीं होगा।
जी
तो ये जो चमत्कार के नाम पे जो ठगी हो रही है, इस ठगी को बंद किया जाना चाहिए, ठीक है। ऐसा कुछ नहीं हो सकता कि कोई मन की बात जान के, जानने से क्या हो गया? आपके जीवन में दुख आया है?
दुख रहेगा,
नहीं, दुख आया है तो पड़ी बदलेगा ही ना, समय बदलेगा, सुख की घड़ी आएगी, राइट।
हाँ बदलेगा, हाँ समय बदलेगा, हाँ हाँ हम्म,
क्या होता है ना, लोग दुखी तो पीड़ित रहते हैं, उनको सहारे की ज़रूरत होती है, और सहारा अच्छी जगह ना जा करके बाबा के पास चले जाते हैं।
हम्म। हाँ बाबा के पास जाते हैं, भरोसा है, बहुत लोग का भरोसा है, देखते हैं कि
हाँ, जब भी दुख की घड़ी आए आप ध्यान करिए, भगवान का नाम लीजिए, दुख की घड़ियाँ जाएगी ही। अरे कितना दिन रहेगा, दो चार छः महीना रहेगा, साल भर रहेगा, कितना ज़िंदगी भर दुख थोड़े रहेगा, ठीक ना। तो ऐसे बाबा तबा के चक्कर में मत रहिए। बाबा क्या करते हैं, बस आप धर्म की आड़ में धंधा चला रहे हैं, मैं खुलेआम बोल रहा हूँ, धर्म की आड़ में धंधा चला रहे हैं। और जितने ही बाबा हैं सब जेल गए हैं, जितने ही बाबा अभी दिख रहे हैं सब जेल जाएंगे, ठीक है।
जल जाएंगे।
बिल्कुल, आज नहीं कल तो गलत का परिणाम गलत होता है, आज कीजिएगा गलत तो पकड़ाइएगा ही कल, जितने भी लोग हैं। चलिए,
तो उनके लिए जितने भी लोग हैं मरते हैं, पूरा मानते हैं, जान देते हैं, धीरेन्द्र बाबा जैसे लोग हैं।
लोगों को क्या होता है ना इंडिया में या किसी भी लोगों को, आ, लोग पहली बात कि आध्यात्म नहीं पढ़े हैं, जितने भी लोग हैं और जो लोग बाबा के पास जाते हैं वो गरीबी रेखा से नीचे हैं, अशिक्षित वर्ग के लोग हैं, ठीक है ना।
हम्म, हाँ हाँ।
अब वो क्या होता है, शिक्षित भी है, चार चक्का से भी जाते हैं।
चार चक्का से भी लोग जाते हैं,
तो इसमें क्या होता है ना, शिक्षा का मैं ये नहीं कह रहा हूँ, दो, दोनों चीज़ लाइफ में बैलेंस ज़रूरी है। आध्यात्म जरूरी बैलेंस है करना और भौतिक चीज़ है। लोग भौतिक लेवल पे तो डॉक्टर इंजीनियर बन जाते हैं, इनका आध्यात्मिक लेवल पे विकास होता ही नहीं है। भीतर की जो यात्रा है उस पर विकास होता ही नहीं है। तो कोई कितने भी बड़े ओहदे पर चले जाए ना, वो नीचे ही रहेगा।
नीचे ही रहेगा।
बिल्कुल, इसीलिए लोग मानते हैं। और मैं चाह रहा हूँ कि आपके मन में जो ये अंधभक्ति है ये दूर हो, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि चमत्कार को नमस्कार मत करिए। सिर्फ मैं जादूगर मैं हूँ, जो जादूगर हूँ तो मैं बोल रहा हूँ मैं चमत्कार कर रहा हूँ तो मैं आर्टिस्ट हूँ। ऐसे जितने भी लोग हैं जो चमत्कार कर रहे हैं, दावा कर रहे हैं कि मैं चमत्कारी व्यक्ति हूँ, मैं सिद्ध पुरुष है, मेरे पास हनुमान जी की, राम जी की कृपा, ऐसा कुछ नहीं है, सब बकवास कर रहे हैं, ठीक है ना।
ऐसे वो मतलब
ऐसा इसलिए लोगों को बरगला रहा है ना कि लोगों ने आध्यात्मिक किताबें नहीं पढ़ी, किसी लोगों ने भगवत गीता नहीं पढ़ी। एक कॉमन व्यक्ति, एक कॉमन अष्टावक्र भगवत गीता, नॉर्मल सी चीज़ें पढ़ लेना, उपनिषद पढ़ ले, वेदांत पढ़ ले, उनको समझ में आ जाएगा सनातन क्या है, धर्म क्या है, सब कुछ समझ में आ जाएगा। खैर मैं मैजिक दिखाता हूँ, ठीक ना। ये टॉपिक तो हाँ अलग हो जाए।
चलिए तो हाँ सर अगला टॉपिक दिखा दीजिए।
हाँ तो जादू है, देखिए ट्रिक तो मैं बता नहीं सकता, कोई लोग नहीं बताएंगे।
जादू है।
जब आप इसमें आएंगे, सीखेंगे तो आप सीख पाएंगे कि जादू कैसे काम करता है।
हाँ।
ऐसे पब्लिक प्लेटफॉर्म पे कोई नहीं बताएगा।
अच्छा सर, मेरा एक और सवाल रहेगा कि इस किस लिए आप कर रहे हैं, मतलब पैसा कमाने के लिए कि लोगों को?
नहीं देखिए, मेरा क्या था, मैं बचपन में मैंने शुरुआत किया था तो जादू कला विलुप्ति के कगार पे था।
अच्छा अच्छा।
जैसे सर्कस बंद हो गया लगभग, तो जादू कला विलुप्ति के कगार पर था। मुझे लगा कि कोई युवा पीढ़ी आ नहीं रहा है, इसको आगे लेके जा नहीं रहा है। मुझे लगा कि मैं लेके जाऊंगा, उसको एक ऊंचाई दूंगा। अब देखिए, जो भी आप काम करते हैं जीवन में ईमानदारी से करते हैं तो नेम फेम पैसा तो बाई प्रोडक्ट है, वो आता ही है।
जी जी।
तो वो मेरे साथ भी हुआ है। आ, पैसा आता है, अभी भी मैं शोज़ करता हूँ पटना और बिहार के क्षेत्रों में, मैं शो करता हूँ, प्राइवेट शो। आप बर्थडे में बुला सकते हैं, आ, आप कहीं पे भी बुला सकते हैं, ठीक ना।
जी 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 सर।
और बुलाना चाहेंगे तो मैं कांटेक्ट नंबर नहीं दूंगा, बहुत लोग परेशान करते हैं मुझे। ये इंस्टाग्राम आईडी है मजिशियन आर एंजल, ठीक है।
जी जी सर,
आप इंस्टाग्राम पे जाके मजिशियन आर एंजल सर्च करेंगे, वहाँ मैसेज करेंगे, मैं रिप्लाई करूँगा।
एकदम हंड्रेड परसेंट मतलब।
बिल्कुल, इससे पहले एक दो पत्रकारों ने नंबर दे दिया है, मैं परेशान हो जाता हूँ, एक दिन में 200 कॉल बजते हैं, मैं इसलिए मैं नंबर नहीं दे रहा।
तो सर अच्छा सर, जो काम धीरेन्द्र शास्त्री करते हैं उनसे भी अच्छा काम आप करते हैं, तो लोग उनके
हाँ, बेसिकली क्या होता है, बाबा जितने भी बाबा लोग हैं उनको बेसिकली छोटा मोटा ट्रिक का चमत्कार पता है। अब बेसिकली मैं धर्म के खिलाफ नहीं हूँ, आप समझिएगा, मैं पाखंड के खिलाफ हूँ।
जी
अब लोग यही अंतर नहीं समझते। जब मैं पाखंड के बारे में बोलता हूँ तो लोग कहते हैं कि अपने बाबा के बारे में ऐसा क्यों बोला। धर्म के मैं खिलाफ बोल ही नहीं रहा, मैं वो व्यक्ति व्यक्ति के बारे में बोल रहा हूँ जो पाखंड कर रहे हैं धर्म की आड़ में, ठीक ना, मैं उसके खिलाफ बोल रहा हूँ।
जी
तो ऐसा ना करें। आप लोग देखिएगा, मेरा स्टेटमेंट रिकॉर्ड रहेगा ही, आने वाले कुछ सालों में हर व्यक्ति जाएगा जो पाखंड कर रहा है, कहीं ना कहीं जेल की सलाखों के पीछे जाएगा।
बहुत लोग गए भी।
गए भी, आप इतिहास उठा के देखिए ना कितने बाबा गए हैं जिन्होंने गलत किया है, जाएंगे, गलत का परिणाम गलत होता है भाई।
ठीक है।
जितने भी लोग हैं ना जो धीरेन्द्री शास्त्र पे, धीरेन्द्र शास्त्र पे मतलब उनको भगवान मानते हैं और उनके पास जाते हैं, अपना दुख दर्द बताते हैं और वो एक पुर्जी पे लिख देते हैं, वो देखिए राकेश सर लिख कर दिखा दिए।
पर्ची पे लिखने से कुछ नहीं होता है, ठीक ना। और मैं ऑन कैमरा एक्सपोज नहीं कर सकता कि बाबाओं लोगों का जैसे पूरा कैसे पर्ची पे लिखने का काम चलता है। मैं एक्सपोज करूँगा तो यहाँ जादूगर भी ट्रिक कर रहे हैं, उनका भी एक्सपोज हो जाएगा, इसलिए मैं नहीं बताता हूँ, ठीक है ना। बस इतना समझ लीजिए कि जो चीज़ें मैंने बोली हैं उन बातों को आप समझें, ठीक है ना।
तो कहीं ना कहीं वो लोग भी जादू करते हैं ना सर,
सब ट्रिक कर रहा है, सब ट्रिक कर रहा है, सब ट्रिक कर रहा है।
सब ट्रिक कर रहे हैं।
बस उनको एक कर देना है कि बस हनुमान जी की कृपा है, बालाजी की कृपा है, झूठ मूठ का नौटंकी कर देना है।
अच्छा अच्छा, भगवान का, राम का कृपा है, राम जी का, हनुमान जी का।
हाँ बस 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 बस। अंधभक्त इतने हैं कि उन्होंने कभी ज़िंदगी में मतलब रामायण नहीं पढ़ी होगी, भगवत गीता नहीं पढ़ी होगी, और नीचे कमेंट बॉक्स में जय श्री राम जय श्री पढ़िए जाके धार्मिक किताबें, ठीक है ना। अपनी बुद्धि चेंज करिए और ऐसे बाबा तबा के चक्कर में ना रहे।